की शुरुआत आज की सबसे बड़ी खबर के साथ कर रहे हैं। आज का दिन आम आदमी पार्टी के लिए दोहरी मुसीबत लेकर आया है। आज जहां एक तरफ दिल्ली शराब घोटाला मामले में अरविंद kejriwal को ed के सामने पेश होना है, तो वहीं उससे पहले उनके मंत्री rajkumar anand के घर पर ed की छापेमारी हुई है।
ed की टीम सुबह करीब साढ़े सात बजे rajkumar anand के घर पर पहुंची है और छापेमारी जारी है। rajkumar anand के आवास के साथ साथ उनसे जुड़े बारह ठिकानों पर ed की छापेमारी की है और rajkumar anand पर मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपों के तहत छापेमारी चल रही है। वहीं आरोप है कि मंत्री ने हवाला के जरिए पैसा अवैध रूप से विदेश भेजा और ये छापेमारी डीआरआई की शिकायत पर की गई।
आपको बता दें कि सात करोड़ रुपए की हेराफेरी की बात सामने आई। rajkumar anand ने कस्टम्स में सात करोड़ रुपए की हेराफेरी की। वहीं दिल्ली शराब घोटाले में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद kejriwal को भी सुबह ग्यारह बजे ed के सामने पेश होना है। तो जहां एक तरफ सुबह ग्यारह बजे अरविंद kejriwal को ed के सामने पेश होना है, उनके सवालों का सामना करना है, तो उससे ठीक पहले अरविंद kejriwal के मंत्री rajkumar anand के घर पर ed की टीम ने छापेमार कार्रवाई को अंजाम दिया है। ed की टीम सुबह सुबह करीब सात साढ़े सात बजे rajkumar anand के घर पर पहुंची और एकाएक छापेमार कार्रवाई शुरू की गई। rajkumar anand के आवास के अलावा उनसे जुड़े बारह ठिकानों पर इस छापेमार कार्रवाई को अंजाम दिया जा रहा है। rajkumar anand पर मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप लगे हैं और इन्हीं आरोपों के तहत कार्रवाई को अंजाम दिया गया है। डीआरआई ने यह कहा है कि rajkumar anand ने कस्टम में सात करोड़ रुपए की हेरफेर की है और इसी हेरफेर की जांच के लिए इस पूरे मामले में उनके घर पर छापेमार कार्रवाई, घर के अलावा बारह उन्हीं से जुड़े ठिकानों पर कार्रवाई को अंजाम दिया गया। वहीं दिल्ली शराब घोटाला मामले में आज दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद kejriwal को सुबह ठीक ग्यारह बजे ed के सामने पेश होना है। तो लगातार एक के बाद एक दिल्ली के मुख्यमंत्री और उनकी पार्टी के नेताओं की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। इससे पहले मनीष सिसोदिया की बात करें, आम आदमी पार्टी सांसद संजय सिंह की बात करें, वो पहले से ही इन मामलों में ed की गिरफ्त में है और अब ऐसे में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद kejriwal को समन जारी होना आ, कहीं ना कहीं पार्टी की मुश्किलों को बढ़ाता है। वहीं मेरी सहयोगी श्रुतिका जो है वो rajkumar anand के घर से हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। श्रुतिका, ग्यारह बजे मुख्यमंत्री को ed के सामने पेश होना है, उससे पहले उनके मंत्री के घर पर टीम पहुंच जाती है छापेमारी करने के लिए। क्या पता चला है इस छापेमार कार्रवाई में और क्या ed की टीम अभी भी वहां पर मौजूद है?
देखिए ज्योत्सना, ये दोहरी मुसीबत तो है ही आम आदमी पार्टी के लिए, क्योंकि ग्यारह बजे सीएम अरविंद kejriwal को पेश होना है, तो वहीं rajkumar anand के घर पर भी सुबह सात साढ़े सात के करीब ed की टीम पहुंची। चार से छह लोगों की ये टीम है जो कि इस वक्त उनके रेजिडेंस के अंदर है। ये उनका कैंप ऑफिस भी है। अगर मैं आपको तस्वीरों में दिखाऊं तो ये उनका कैंप ऑफिस है जहां पर इस वक्त ed की टीम पहुंची हुई है। चार से छह लोगों की ed की टीम पहुंची है और हवाला ट्रांजैक्शन से जुड़ा ये पूरा मामला है। सात करोड़ की हेराफेरी से जुड़ा ये मामला है और बारह और ठिकानों पे भी उनकी रेड हो रही है, क्योंकि वेस्ट पटेल नगर में जो इनका रेजिडेंस है जहां ये रहा करते थे पहले मंत्री बनने से पहले, वहां पर भी रेड हो रही है। वहीं rajkumar anand के पास में जो पोर्टफोलियो है उसमें सोशल वेलफेयर है, लेबर है, और एम्प्लॉयमेंट है, एससी एसटी वेलफेयर है, इसके अंदर जो है कई उनके पास बड़े पोर्टफोलियो मिले हुए हैं। जब राजेंद्र पाल गौतम ने इस्तीफा दिया था उसके बाद में rajkumar anand बने थे मंत्री दिल्ली कैबिनेट के, इनको कोई ज़्यादा समय नहीं हुआ है और ये मुसीबत आती है और ऐसा मामला सामने आता है। Prevention of money laundering act के तहत ये पूरी कार्यवाही की जा रही है और ये पूरी इन्वेस्टिगेशन की जा रही है। ed की टीम अभी भी अंदर है और जिस तरीके से अभी आसार नजर आ रहे हैं, ed की टीम यहाँ पर रहने वाली है, पूछताछ करने वाली है, उन पूरे ट्रांजैक्शंस को लेकर पूछताछ होगी। सात करोड़ की जो हेराफेरी की बात सामने आई है उसको लेकर पूछताछ होगी, जो भी इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस हुए हैं उसको लेकर पूछताछ होनी है। तो कई सवालों की लिस्ट यहाँ पर ed लेकर आई है जो आज rajkumar anand.
जी, सवालों की लिस्ट ed ने तैयार कर ली है और पीएमएलए एक्ट के तहत इस कार्रवाई को अंजाम दिया जा रहा है। मैं गौनिका का रुख करती हूं। गौनिका इस वक्त kejriwal के घर के बाहर मौजूद है। गौनिका, अरविंद kejriwal की बात की जाए जो पार्टी के मुखिया हैं, सूबे के मुख्यमंत्री हैं, और उनके मंत्रियों की बात की जाए, पार्टी की मुश्किलें बहुत बड़ी हुई हैं। अब उन्हें ग्यारह बजे ed के सामने सवाल जवाबों का सामना करना है। वहां किस तरह की हलचलें आप देख रही हैं, उनके घर से आप क्या कुछ जानकारी जुटा पा रही हैं, बताइए।
देखिए ज्योत्सना, आमतौर पर हमने देखा है, चाहे वो सत्येंद्र जैन को पेश होना हो या मनीष सिसोदिया को पेश होना हो, जब भी किसी को ed के दफ्तर में पेश होना होता था तब यही सीन दिखाई देता था कि उनके घर के बाहर आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता, मंत्री ये सब पहुंच जाते थे। लेकिन अरविंद kejriwal के घर के बाहर आज बिल्कुल ऑपोजिट सीन है। सिर्फ और सिर्फ सिक्योरिटी के लोग हैं, इसके अलावा मीडिया पर्सन है, इसके अलावा आम आदमी पार्टी का एक भी कार्यकर्ता आपको यहाँ पर दिखाई नहीं देगा। ऐसा लग रहा है कि पेश होंगे भी या नहीं होंगे, इस पर भी संशय बना हुआ है कि कहीं एक्सटेंशन ना मांग लिया, मांग लिया जाए। हालांकि अभी ऑफिशियल कोई भी ऐसी जानकारी अंदर से सामने नहीं आ रही है कि अरविंद kejriwal क्या ग्यारह बजे ed दफ्तर के लिए निकलेंगे या नहीं, क्योंकि पिछली बार जब हमने देखा, जब मनीष सिसोदिया पेश हुए थे, जब उनकी गिरफ्तारी हुई थी, तब यही हुआ था कि मनीष सिसोदिया अपने घर से निकले, कार्यकर्ताओं के साथ बाकायदा एक गाड़ी में, ओपन जीप में वो ट्रैवल करते हुए राजघाट तक गए, वहां पर महात्मा गांधी के को श्रद्धांजलि दी और उसके बाद वहां से सीधा सीबीआई के दफ्तर में गए थे जहां पर उनकी गिरफ्तारी हुई थी। लेकिन यहां पर अरविंद kejriwal के घर के बाहर सीन बिल्कुल ऑपोजिट है, बिल्कुल सन्नाटा है, सिर्फ सिक्योरिटी के लोग हैं। हालांकि दिल्ली पुलिस ने अपनी सिक्योरिटी को पुख्ता किया है, यहाँ पर अरविंद kejriwal के घर के बाहर दिल्ली पुलिस के जवान हैं, इसके अलावा कुछ दूरी पर बैरिकेड लगा रखा है, वहां पर दिल्ली पुलिस के जवानों को तैनात किया है और जगह-जगह बैरिकेडिंग लगाकर इस तरीके से तैनाती की गई है। ऐसे में अरविंद kejriwal आज पेश होंगे या नहीं होंगे, इस पर बिल्कुल अभी संशय बना हुआ है, क्योंकि अगर कार्यकर्ताओं को नहीं बुलाया गया है कि कार्यकर्ता यहां पर आए और अरविंद kejriwal उन, एक बाकायदा एक यहाँ से रोड शो करते।
बिल्कुल गौनिका, और एक बड़ी।